तो रायपूर उत्तर वदान सभा में मतदान कराने की जिम्मधारी पूरी तरह से महिलाओ के हाथ में दिखाई दी है महिलादिकारियों ने पुरिश्येत्र के संगवारी बूद को बखुबी सम्हाल भी लिया है और एक इतिहास रश्य दिया है सुरक्षा से लेकर मतदान तक जिम्मधार महिलाओ के रफ्तार मीजा की टीम ने जायजा लिया आईए देखते हैं जलक चतितगर में 90 विधान सभाओं में से 7 नमबर को 20 विधान सभा के चुनाओं हो चुके हैं कि ये एक वर्ट दिया गया है जैसे कि आप देख रहे हैं एक चिडिया बाकाइदा सबको आकरशित कर रही है तो इसमें बाकाइदा ये लिखा भी है कि मतदान हमारा अधिकार नहीं बलकि जिम्मेदारी भी है तो इस तरह से यदि देखा जाए तो लोगों में काफी जागरुकता फलाने के लिए भारत निर्वाचन आयोग ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ा है जैसे कि हम आज राइपूर उत्तर विधान सभा शेतर के एक मतदान केंदर में हम मौदूद हैं और हम देख रहे हैं कि यहां पूरे जो मतदान कर्मी है अहली बार ये इंदुस्तान के इतिहास में यह हुआ है कि जहां पूरे रैपुर उत्तर विधान सभा में पूरी जो कमान है सारे बूतों में महिला अधिकारी ही पूरी जिम्मदारी समहाल रही है मदान के दुमें हजारों महिलाएं जो जहां मदान करने आ रही हैं उसके सुरक्षा को लेकर सारी जिम्मदारी महिलाओं के कंधे पर रखी गई है सबसे बड़ी बात तो यह है कि यह निर्वाचन के इतिहास में एक दुलब और अविस्प्रणी और बेहद गौरोपुर्ण देखा जाए तो यह शन है जिसके कारण लगबग 201 जो मदान केंद्र हैं और यह सभी जो मदान केंद्र हैं वो संगवारी बूथ कहलाते हैं यानि पिंक बुद जिसे कहा जाता है और यहां पिठासीन अधिकारी से लेकर मदान अधिकारी तक सभी महिलाएं भी हैं तो इस तरह से यह दि देखा जाए तो यह प्रत्रक शुरूप से इस महतिकारे के लिए 804 महिलाओं को जिमेदारी सौपी गई हैं लगभग 200 महिलाएं यह पर रिजर्व भी रखी गई हैं ताकि किसी की तवियत खराब होती है या किसी कारण वर्ष यदि नहीं आप आई या किसी कारण वर्ष दिक्कत आती हैं तो उनके लिए बाकादा यह अलग से रखा गया है कोड रखा गया है रिजर्व रखा गया है ताकि पूरे पांच ब राजध्दानी की बात कर रहे हैं राजध्दानिके रायपूर उत्तर विधान्सभा अ हलाकि इस में सबसे ज़्यादा विधान्सभा pronoun है और यह जी सबसे बड़ी बात यह की देखने वाली बात यह कीमर पर्संप 2007-0-10 न IST ется